अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपको बताने जा रही हूँ स्पेशल मूंग दाल डोसे की recipe और मैंने इसके साथ स्पेशल चटनी भी बनाई, इसकी भी recipe मैं आपको दूँगी। और मैंने यहाँ पे दो किस्म के डोसे बनाई हूँ, एक चीज़ डोसा, एक सिंपल डोसा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो कप मूंग की दाल ले ली है, तकरीबन जो है बीस डोसे इसमें मैंने रेडी किए थे। इसके साथ दो कप पानी के साथ हमें इसे भिगो देना है दो घंटे के लिए। दो या तीन घंटे के लिए हम अच्छे से इसे भिगो देंगे। उसके बाद दाल को नमक डाल के जो है हमें पीस लेना है। अब इसको साइड पे रख देते हैं। चलिए मैं आपको इसकी जो स्पेशल चटनी उसकी recipe बताती हूँ। सबसे पहले हमें यहाँ पे ले लेना है दो बड़े साइज़ के टमाटर। मेरे दो बड़े बड़े हैं, अगर आपके पास छोटे हैं तो तीन ले लीजिएगा। इसी के साथ पाँच से छः सूखी लाल मिर्ची मैंने यहाँ पे ले ली है। चार से पाँच लहसुन के जवे ले लिए हैं मैंने, मेरे बड़े बड़े जवे, अगर आपके छोटे रहे तो सात से आठ जवे ले लीजिएगा। अब इसे हमें कुक करना है। सबसे पहले कढ़ाई में हमें वन टेबल स्पून जो है ऑयल ऐड कर लेना है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद देखिए इस तरीके से ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। ये स्टेज पे जो है हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। टमाटर को हमें लंबा लंबा इस तरीके से स्लाइसेस कट कर लेनी है और टमाटरों को दो मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। देखिए इस तरीके से चलाते हुए पानी हल्का हल्का आपको नज़र आ रहा होगा, टमाटर का रिलीज़ हो रहा है। अब ये स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी सूखी लाल मिर्ची और लहसुन को भी, और इसे भी हल्का हमें कुक करना है तीन से चार मिनट के लिए। आप ये जो चटनी है ना, यखनी पुलाव के साथ बना सकते हैं, इडली के साथ बना सकते हैं। अब जो लहसुन और सूखी लाल मिर्ची का कलर थोड़ा चेंज हो जाए जब तक हमें कुक करना है और टमाटरों का पानी अच्छे से रिलीज़ हो जाए, छोड़ देना, तब तक हमें उसे पकाना है। लेकिन जो है पानी को एकदम ड्राई नहीं करना है। ये स्टेज पे मैं देखिए इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। टेस्ट के हिसाब से आपको ऐड कर लेना नमक। और चटनी की क्वांटिटी आपको जैसा भी कम ज़्यादा करना है तो लहसुन और मिर्ची की क्वांटिटी को भी कम ज़्यादा कर लीजिएगा। अब देखिए ये अच्छे से कुक कर लेना है हमें मिक्स करते हुए। देखिए इसे पकाते हुए तकरीबन पाँच मिनट हो गया है, पानी अच्छे से रिलीज़ हो गया है। अब ये पानी को हमें ड्राई नहीं करना है। ये स्टेज पे हमें गैस की फ्लेम को ऑफ करके और जो है इसे पीस लेना है। और चटनी को जो है ठंडा कर लीजिएगा क्योंकि मिक्सी में डायरेक्ट गर्म चीज़ें नहीं पीसी जाती है। देखिए इस तरीके से पानी होना चाहिए इसके अंदर। अब इसे ठंडा करके हम पीस लेते हैं। यहाँ पे देखिए दाल भी हमारी भीग चुकी है, तकरीबन ढाई घंटा हो गया है और दाल हमारी अच्छे से भीग चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी और इसी के साथ नमक। देखिए यहाँ पे आपने देखा होगा मैंने एक कप पानी ऐड किया, लेकिन उसके बाद जब मैंने इसे पीसा तो पानी कम था, तो मैंने एक कप पानी और इसमें ऐड किया। इसे अच्छे से पेस्ट का जो पेस्ट की तरह मैंने पीस लिया। देखिए इस तरीके से।
इतना ठीक नहीं चाहिए हमें इसमें और पानी ऐड करना है। तकरीबन जो दो कप दाल है ना, उसके अंदर ढाई कप पानी हमें ऐड करना है। इतना जो पेस्ट ऐसा हमें इसके बनाना है, रेडी करना है। और बिल्कुल कुछ भी ऐड नहीं करना, सिर्फ़ नमक ऐड करना। देखिए इस तरीके से स्मूथ पेस्ट इसका रेडी हो गया है। चलिए अब डोसा बनाना जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे एक फ्लैट नॉन स्टिक तावा ले लिया है। आपके पास जैसा भी नॉन स्टिक तावा है उसे ले लीजिए और कभी भी डोसा बनाने से पहले देखिए ये प्रोसीजर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले थोड़ा सा ऑयल ऐड कीजिए, ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए, फिर उसके बाद टिश्यू पेपर लीजिए और इसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए तावे को। और तावे को जो है अच्छे टेम्परेचर पे गर्म होने देना है और जब भी डोसा डाले तावे को थोड़ा सा उठा ले या गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दे तो और आपका डोसा एकदम परफेक्ट बन के जो है उसका जो सर्कल है अच्छे से बन जाएगा और अच्छे से डोसा हमारा अच्छे फॉर्म में आ जाएगा। और Moong Dal Dosa थोड़ा सा ठीक होता है, थोड़ा सा जो है ना मोटा होता है तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए कितना इजीली मेरा ये डोसा सर्कल हो रहा है। और गैस, ये जो हमारा गोल सा स्पून है ना, इसके नीचे मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लिया था। देखिए इस तरीके से जो आपको मोटा मोटा जो थिकनेस नज़र आ रही है ना, उसी का टेस्ट मेन है। और मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखा है तो हमारा मूंग दाल का जो ये डोसा है ना, वो अच्छे से कुक हो जाएगा। आप है ना, ये डोसा है ना, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, हम diet में इसको यूज़ कर सकते हैं और हम ब्रेकफास्ट में इसे इजीली बना सकते हैं। और आपका जो इसका पेस्ट है ना, हम 24 घंटे के लिए इसे रख सकते हैं। देखिए जो ये थिकनेस नज़र आ रही है ना, ये बिल्कुल कुक हो जाएगी, बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि हाँ ये मोटा मोटा बन रहा है या कुछ भी। देखिए मैं आपको जो दिखा रही हूँ ना, ये अच्छे से कुक हो जाएगा क्योंकि गैस की फ्लेम को हमने लो पे रखा है। तकरीबन पाँच मिनट लगेगा, लेकिन डोसा हमारा परफेक्ट बन के रेडी होगा। आप देखिए चेक करने का तरीका किस तरीके से है। साइड से इस तरीके से थोड़ा थोड़ा आप निकालिए तो आपको पता चलेगा कि हम आप, हमारा डोसा कुक हो गया है या नहीं हुआ है। अभी भी थोड़ा टाइम जाएगा क्योंकि बराबर से ये नहीं निकल रहा है। इसके बाद थोड़ा सा हम इस पर ऑयल ऐड करेंगे और फिर से हम इसे चेक करेंगे और हमारा डोसा ये स्टेज पे पक गया है और बहुत इजीली ये जो है ये निकल रहा है। हल्के हाथों से कीजिएगा और बहुत ही Crispy और क्रंची डोसा ये बन के रेडी होता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और जो diet करते हैं ना, वो तो दो से तीन आराम से खा सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत प्रोटीन होता है। देखिए हमारा डोसा अच्छे से कुक हो गया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितना Crispy है। देखिए इतना इजीली देखिए उठ भी जा रहा है और अच्छे से कुक हो गया है। बिल्कुल भी मैं थोड़ा सा दूसरे अदर साइड से भी पका ले रही हूँ, ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन अगर आपको लग रहा है तो आप कुक कर लीजिए। लेकिन देखिए अच्छे से ये रेडी हो चुका है। अब जो है दुकानदार की तरह, शॉपकीपर की तरह इसे अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं, जैसे हमें दुकानों में सर्व होता है। देखिए बहुत इजीली, देखिए आपको नज़र आ रहा होगा कि इसकी क्रिस्पीनेस, क्रंचीनेस बहुत ही मज़ेदार बना था। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जो diet कर रहे हैं वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों को सुबह सुबह इजीली टिफ़िन में दे सकते हैं, पेस्ट बना के आप रख सकते हैं एक दिन के लिए, तो दो बार भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये स्टेज पर फिर से तावे को इस तरीके से क्लीन कर लेना है। अच्छे से तावे को क्लीन करने के बाद हम दूसरा डोसा बनाएँगे। अब मैं आपको बताती हूँ चीज़ डोसा।
इसे तावे को मैंने क्लीन कर लिया है, गैस की फ्लेम को मैंने कर दिया है ऑफ़। अब इसे अच्छे से देखिए इस तरीके से हमें बना लेना है डोसे को। और फिर से तकरीबन तीन से चार मिनट लगते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अगर ज़्यादा Crispy चाहिए तो पाँच मिनट लगते हैं। और देखिए अगर आपको ज़्यादा और Crispy चाहिए ना तो पेस्ट को थोड़ा सा और पतला कर लीजिए। अगर आपको इतना मोटा नहीं चाहिए तो बिल्कुल एकदम पतला पतला और एकदम कागज़ के जैसा जो है डोसा बन के रेडी होगा। देखिए इसे भी मैं फैला रही हूँ। बहुत ईजी इजीली बन जाता है, बिल्कुल घबराइएगा नहीं। बस ये बट ये है कि डोसा आप तावे पर डालने के बाद दो से तीन मिनट उसे चलाइए मत, उसके बाद आप इस पर चेक करिए। इस तरीके से थोड़ा ऑयल ऐड करने से ना डोसा जल्दी जल्दी कुक होता है और ऊपर नीचे दोनों तरीके तरफ़ से पक जाता है और स्मूथ भी हो जाता है। अब ये देखिए इस तरीके से हमें इसे फैला लेना है ऑयल को। आप बटर भी ऐड कर सकते हैं ये स्टेज पे, आपके ऊपर डिपेंड है। आप ना आलू ऐड कर सकते हैं। अब मैं अब इसमें ऐड करने जा रही हूँ जो चटनी हमने पीसी थी ना, जो चटनी आपको मैंने recipe बताई थी, वो हम इसके ऊपर ऐड करेंगे और उसी के ऊपर हम चीज़ ऐड करेंगे। देखिए ना अभी आपको कितने मज़े के डोसा बन के रेडी होने वाला है। देखिए ये चटनी मैंने पीस ली है। अब देखिए इस तरीके से दूर दूर कहीं कहीं मैं इसे डाल रही हूँ क्योंकि ये थोड़ी सी स्पाइसी है ना, अगर बच्चों को दे तो थोड़ा ध्यान रखें। आप टमाटो केचप भी ऐड कर सकते हैं अगर बच्चों को पसंद है, जिसके भी मेयोनीज ऐड कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है वो चीज़ आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अभी ये स्टेज पे इस पे मैं ऐड कर रही हूँ चीज़। देखिए आप पिज़्ज़ा फॉर्म में इस तरीके से भी बच्चों को दे सकते हैं, बीच में से कट करके जो है आप बर्फ़ी शेप की कट करके तिकोना आप बच्चों को पिज़्ज़ा फॉर्म में भी इसे दे सकते हैं। बच्चों को कभी भी अट्रैक्ट करना है ना कोई चीज़ से तो खाने का लुक अच्छा कीजिए और टेस्ट तो अपना होता ही होता है, लेकिन लुक को अगर अच्छा रहता बच्चे आप अपने आप ही खाते हैं। अब ये ये स्टेज पे देखिए इसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है। आपको नज़र आ रहा होगा पीछे का साइड कितने अच्छे से चटनी का कलर आ रहा है उसके ऊपर। जब बच्चे ना जो जिसके बच्चे नहीं खाते हैं, दाल वगैरह नहीं खाते हैं, तो इस तरीके से बना के आप दे सकते हो। बच्चों के अंदर प्रोटीन भी जाएगा और हेल्दी भी होगा ये चीज़ और ताकतवर भी होगा। मूंग दाल हमारे पेट के लिए बहुत ठंडी होती है और बहुत ही हमको फ़ायदेमंद होती है हमारे लिए मूंग दाल। अब ये स्टेज पे हम इसे टर्न कर लेंगे। देखिए सारा डोसा हमने, हम हस्बैंड वाइफ के लिए मैंने बनाया था और ये मैंने अपने बच्चों के लिए बनाया। बहुत ही मज़े का लगा मेरे बच्चों को, ये बहुत ही टेस्टी लगा। आप इसके अंदर आलू वगैरह भी स्टफ़ कर सकते हैं, आपको जो पसंद है आप वो स्टफ़ कर सकते हैं। और देखिए ये भी Crispy बना है, फ़ौरन खाएंगे तो Crispy होगा, थोड़ा रख देंगे तो नरम हो जाएगा। देखिए बन के रेडी है हमारा मज़ेदार मूंग डोसा, ये चीज़ वाला, ये सिंपल और इसके साथ स्पेशल चटनी। चटनी भी बहुत मज़े की लगती है। अगर आपको मेरे मूंग दाल डोसे की recipe अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए, उससे आने वाली सबसे पहले recipe आपको मिलेगी। चलिए चीज़ डोसा जो है ना मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना मज़े का इसका लुक है। बच्चों का इस तरीके से दिखाएंगे तो जो नहीं खाने वाले बच्चे हैं वो भी खाने लगेंगे। देखिए इसमें मैंने मोज़रेला चीज़ ऐड किया था, आप अंदर से देखिए कितना बेहतरीन नज़र आ रहा है, चटनी का लुक आपको नज़र आ रहा है। आप बनाएंगे तो आपको बहुत ही मज़े का लगेगा और मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।